Subjectgo में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं राजकुमार सिंह, आप देख रहे हैं Subjectgo. आइए सीखते हैं आज का अध्याय। Subjectgo में आज हम जानेंगे कि अगर आपने कोई नया कंप्यूटर लिया है या लैपटॉप लिया है या फिर उसमें पहली बार इंटरनेट चलाना चाहते हैं तो कैसे आप इंटरनेट चला सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको दोनों के बारे में बताऊंगा। अगर आप लैपटॉप में चलाना चाहते हैं तो भी, और अगर आपके पास डेस्कटॉप कंप्यूटर है तो भी मैं आपको बताऊंगा कि दोनों में इंटरनेट कैसे चला सकते हैं, इसका क्या प्रोसेस होता है। लेकिन उससे पहले आपको बता दूं कि अगर अभी तक आपने Subjectgo चैनल Subscribe नहीं किया है तो इस वीडियो के नीचे दिए Subscribe बटन पर क्लिक करके Subjectgo चैनल Subscribe कर लीजिए और उसके बाद एक बेल आइकन आएगा, उसे भी दबा दीजिएगा, जिससे आने वाले नए वीडियो आपको सबसे पहले मिल पाए और आप देख पाए। तो चलिए आगे जानते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ कि जब भी आप कोई नया या पुराना कंप्यूटर लेते हैं और पहली बार उसमें इंटरनेट चलाना चाहते हैं तो इंटरनेट चलाने के लिए आपको जो है सबसे पहले इंटरनेट का सर्विस आपके पास होना चाहिए। जैसे कि इंटरनेट चलाने के लिए कई प्रकार के यहाँ पे सर्विस होते हैं लोगों के पास, जैसे कि वो wifi के द्वारा इंटरनेट चलाते हैं या फिर वो डोंगल के द्वारा इंटरनेट चलाते हैं, यानी कि एक डोंगल आता है उसके द्वारा। उसके बाद वो जो है Mobile से भी इंटरनेट चला सकते हैं। अगर आपके पास टच Mobile है जो कि एंड्रॉयड Mobile, तो उससे भी आप अपने कंप्यूटर या लैपटॉप में इंटरनेट चला सकते हैं अगर आप Mobile में इंटरनेट चलाते हैं तो। तो चलिए इन तीनों ऑप्शन के बारे में मैं यहाँ पे आपको बताता हूँ कि ये तीनों तरीके कैसे काम करते हैं और कैसे आप अपने कंप्यूटर या लैपटॉप में इंटरनेट चला सकते हैं। तो ये बहुत ही रिक्वेस्ट वीडियो है, तो यहाँ पे जान लेते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं wifi के बारे में। तो देखिए wifi में क्या होता है, जो wifi होता है वो आपके छत पे एक एंटीना लगाया जाता है wifi का, और उसके बाद आपके घर में एक जो है राउटर लगाया जाता है। उस राउटर में आप जो है wifi सिस्टम का राउटर लगा सकते हैं। जैसे कि जब आपके पास इंटरनेट कनेक्शन मिल गया हो तो wifi का राउटर लगा रहेगा, तो उससे क्या होगा, आप अपने कंप्यूटर, Mobile यानी कि जिसमें भी आप wifi के द्वारा इंटरनेट चलाना चाहते हैं उसमें चला सकते हैं wifi के द्वारा इंटरनेट। और अगर wifi के द्वारा नहीं चलाना चाहते हैं तो आप एक लैन केबल आता है उसके द्वारा भी अपने कंप्यूटर या लैपटॉप में वो केबल लगा के और इंटरनेट चला सकते हैं। दूसरा होता है यहाँ पे कि अगर कंप्यूटर में wifi के द्वारा इंटरनेट चलाना हो तो क्या करेंगे। तो देखिए अगर आपके पास डेस्कटॉप कंप्यूटर है तो यहाँ पे डेस्कटॉप के लिए बता रहा हूँ, ध्यान रखिएगा। अगर आपके पास डेस्कटॉप कंप्यूटर है तो डेस्कटॉप कंप्यूटर में wifi जो है वो नहीं चलता है आसानी से। आसानी से कहने का मतलब है कि wifi कैच ही नहीं करता है। जो डेस्कटॉप कंप्यूटर होता है वो wifi कैच नहीं करता है। जब तक wifi कैच ही नहीं करेगा तब तक उसमें आप इंटरनेट चलाएंगे कैसे wifi से? उसमें तार लगा के तो चला सकते हैं, लेकिन अगर wifi से आपको चलाना है बिना तार लगाए तो कैसे चलाएंगे? तो उसके लिए आपको बाज़ार से एक डिवाइस लाना पड़ेगा जिसे कहा जाता है wifi एडेप्टर। यहाँ पे देख सकते हैं, मैंने आपको दिखा रखे हैं यहाँ पे, इसे कहा जाता है wifi एडेप्टर। ये जब आप बाज़ार से ले आएंगे तो ये 300 से लेके 400 रुपये के बीच में आप, आपको जो है मिल जाएगा।
ये लाने के बाद इसके साथ एक छोटा सा सीडी आपको मिलता है। उस सीडी का सॉफ्टवेयर अपने डेस्कटॉप कंप्यूटर में इंस्टॉल कीजिए और उसके बाद इसे जो है सीपीयू में लगा दीजिए पीछे। जब आप इसे लगा देंगे उसके बाद आपके कंप्यूटर में wifi कैच कर लेगा और फिर दिखाएगा कि आपके घर में या आसपास जो भी wifi चल रहा है, ऑन है, उसका नाम आपके कंप्यूटर में दिख जाएगा आपको। तब आप वहाँ पे कनेक्ट करके और फिर अपने कंप्यूटर में चला सकते हैं wifi के द्वारा internet. ये था wifi तरीका। क्योंकि मान लीजिए घर में तो आपके wifi लगा हुआ है और wifi से आप Mobile में चला भी रहे हैं, और wifi का जो internet कनेक्शन होता है इसके बारे में थोड़ा सा बता देता हूँ आपको डिटेल। इसमें आपको मंथली पैकेज लेना पड़ता है, जैसे कि महीने का जो है आपको इसमें पैकेज लेना पड़ेगा और जितने का भी आप लेते हैं, 500 का, 1500 का, 1000 या 2000 का, उसके बाद उतना आप कंपनी को पेमेंट करेंगे और उसके बाद एक महीने के लिए आपको यहाँ पे मिल जाता है। इसमें सिस्टम होता है कि कोई 50 जीबी का, कोई 100 जीबी का प्लान लेता है, तो इसमें प्लान आपको लेना पड़ता है। और दूसरा तरीका है internet चलाने का, वो मैं आपको बता देता हूँ, लेकिन उससे पहले आपको यहाँ पे लैपटॉप के बारे में जानकारी दे दूँ कि ये तो था डेस्कटॉप के लिए। अगर लैपटॉप में चला रहे हैं तो क्या लैपटॉप में अपने आप wifi कैच करता है? तो इस सवाल का जवाब है हाँ, लैपटॉप में जो है कैच करता है, लेकिन कुछ लैपटॉप ऐसे होते हैं जिनमें कुछ कमी होने के कारण कभी-कभी कैच नहीं करता है। तो ये भी यहाँ पे जान लीजिए। अगर आपके लैपटॉप में wifi कैच कर रहा है तो, तो आप चला सकते हैं, लेकिन मान लीजिए आपके wifi लगा हुआ है आपके पास और लैपटॉप में कैच नहीं कर रहा है, तो फिर कैसे चलाएंगे? तो फिर आपको इसी तरह का एक डिवाइस लाना है कंप्यूटर के लिए जो आप लाते हैं, वही डिवाइस आपको फिर लैपटॉप में भी लगाना पड़ेगा, यानी कि wifi एडाप्टर खरीद के लाना है। उसके साथ एक सीडी आएगा, सीडी में छोटा सा सॉफ्टवेयर होता है, वो सॉफ्टवेयर जो है अपने लैपटॉप में इंस्टॉल करना है और उसके बाद लैपटॉप के पोर्ट जो होते हैं यूएसबी पोर्ट, उसमें इस डिवाइस को लगा देना है। इसे कहा जाता है wifi यूएसबी एडाप्टर। तो ये नाम जब आप बाज़ार में बताएंगे तो कंप्यूटर दुकान से आप ये खरीद सकते हैं, जहाँ पे कंप्यूटर बिकते हैं, खरीदे जाते हैं, बेचे जाते हैं, वहाँ पे कंप्यूटर शॉप पे आपको ये मिल जाएगा। वहाँ से लाके लैपटॉप में लगा दीजिए और उसके बाद आपके लैपटॉप में wifi कैच कर लेगा और फिर बिना तार लगाए आप wifi से कनेक्ट करके लैपटॉप में भी internet चला सकते हैं। अब जानते हैं तरीका दूसरा क्या है। दूसरा तरीका होता है डोंगल। आप देखिए डोंगल दो तरह के आते हैं, एक तो सिम वाले आते हैं, एक बिना सिम के आते हैं। और डोंगल में क्या होता है, डोंगल उनके लिए होते हैं जो मतलब कि ज़्यादा internet का यूज़ नहीं करना चाहते। जैसे मैंने अभी पहले वाले में बताया wifi. अब wifi तो उन लोगों के लिए है जिनको ज़्यादा internet चाहिए और जिनके पास जो है ज़्यादा काम होता है। अगर आपके पास सिर्फ एक कंप्यूटर या एक लैपटॉप है और आप ज़्यादा कंप्यूटर नहीं चलाते, मतलब दो चार घंटे ही काम करते हैं कंप्यूटर पे, तो फिर आपको wifi की ज़रूरत नहीं होगी। तो जब wifi की आपकी ज़रूरत ही नहीं है तो फिर आप क्या करेंगे, डोंगल लगा सकते हैं। अपने लैपटॉप या कंप्यूटर में डोंगल लगा के भी internet चला सकते हैं। अब डोंगल कितने का आता है? डोंगल आता है हज़ार रुपये का भी आता है, पंद्रह सौ रुपये का भी आता है और दो हज़ार तीन हज़ार का भी आता है। अब डोंगल में दो तरीके होते हैं, डोंगल एक सिम वाले आते हैं और एक बिना सिम के डोंगल आते हैं। तो आप सिम वाले डोंगल लेंगे तो उसमें अपने Mobile के सिम पे रिचार्ज करा लीजिए और उसके बाद Mobile से सिम निकाल के अपने डोंगल में लगा दीजिए और उस डोंगल को अपने कंप्यूटर या लैपटॉप में लगाइए, internet चल जाएगा।
डोंगल में भी दो तरीका होता है, जो सिम वाला डोंगल होता है उसमें wifi नहीं होता है, यानी कि उसमें wifi नहीं चलेगा। wifi होता भी है तो बहुत कम चांस है कि उसमें wifi आए, सिम वाले में नहीं होता है। दूसरा डोंगल आता है जो कि रिचार्ज सिस्टम का डोंगल होता है, प्लान वाला। तो उसमें जो है कंपनी आपको डोंगल के साथ एक नंबर देता है, यानी कि वो नंबर देता है डोंगल का जो नंबर होता है, और आपको फिर क्या करना, उसी नंबर पे कंपनी का प्लान देख के रिचार्ज करवा देना है, उसी डोंगल को रिचार्ज करवाना है। डोंगल पे रिचार्ज करवाने के बाद उस डोंगल में पावर आ जाएगा, आपको पता है डाटा का जो है नेट का पावर आ जाएगा, और उसके बाद वो डोंगल अपने कंप्यूटर में या लैपटॉप में लगाइए और इंटरनेट चला सकते हैं। उस डोंगल में wifi वाला भी सिस्टम होता है, तो wifi वाला आप ले लीजिए। तो उससे क्या होगा, जब आपने कंप्यूटर में या लैपटॉप में डोंगल लगा देंगे, चल रहा होगा, तो wifi के द्वारा आप अपने जो है घर में और भी लोगों को जो है wifi दे सकते हैं कि लो कनेक्ट कर लो और इंटरनेट चलाते रहो। तो ये जो है आप कर सकते हैं। तो ये जो है आपको सस्ता कौन सा पड़ेगा, सिम वाला आपको सस्ता पड़ सकता है या फिर आपको सस्ता पड़ेगा जो ये डोंगल आता है wifi वाला। तो ये दो तरीके मैंने आपको डोंगल के बता दिए, ये दोनों तरीके के डोंगल जो है आते हैं, तो wifi के द्वारा भी चला सकते हैं। उसके बाद नंबर तीन आता है, सबसे आसान और सबसे इजी तरीका है Mobile का। Mobile में जो है सिस्टम दिया हुआ होता है, एंड्रॉयड Mobile अगर आपके पास है तो उसमें अगर आप इंटरनेट चलाते हैं तो उसी इंटरनेट को आप कंप्यूटर या लैपटॉप में भी चला सकते हैं। उसके लिए क्या करना पड़ेगा आपको, उसके लिए अपने Mobile में सेटिंग ऑप्शन में जाके एक पोर्टेबल wifi हॉटस्पॉट का ऑप्शन होता है, उसे ऑन करना पड़ेगा। उसे ऑन करना है और अपने Mobile में wifi का सेटिंग कर लेना है, पासवर्ड डाल देना है wifi का। क्योंकि अगर आप बिना wifi सेटिंग करें, अगर आप wifi ऑन करते हैं अपने Mobile से हॉटस्पॉट और चलाते हैं तो कोई भी आपके Mobile से अपना कनेक्शन जो है नेट कनेक्ट करके और आपके जो है कनेक्शन को स्लो करा देगा, क्योंकि वो ज़्यादा यूज़ कर लेगा तो आपका इंटरनेट वैसे ही स्लो हो जाएगा। तो इसके लिए आप जो है अपने Mobile में पहले wifi में जाइए, यानी कि हॉटस्पॉट के अंदर जाइए, वहाँ पे पासवर्ड डाल दीजिए और उसके बाद पोर्टेबल wifi हॉटस्पॉट के नाम से आपके Mobile में एक ऑप्शन होता है, उसे ऑन कर दीजिए। उसके बाद आपके कंप्यूटर में अगर डेस्कटॉप कंप्यूटर है यानी कि टेबल वाला, तो उसमें जो है आपको ये wifi अडेप्टर आता है, ये लगा रखा होगा आपने, तो वहाँ पे कैच कर लेगा इंटरनेट और वहाँ पे आपको दिखा देगा। और अगर आपके पास लैपटॉप है तो लैपटॉप में भी ये कैच कर लेगा और वहाँ पे भी आपको दिखा देगा। तो इस तरीके से आप जो है इंटरनेट चला सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने आपको तीन तरीके बता दिए, ये तीनों तरीके बहुत ही आसान तरीके थे जिनसे जो आप अपने कंप्यूटर में या लैपटॉप में आसानी से इंटरनेट चला सकते हैं। तो उम्मीद है अब आपको पता चल गया कि अगर आपने पहली बार कंप्यूटर ख़रीदा है या लैपटॉप ख़रीदा है और उसमें पहली बार इंटरनेट चलाने के बारे में सोच रहे हैं तो किस तरह से आप जो है इंटरनेट चला सकते हैं।
Subjectgo के इसी तरह से आने वाले नए वीडियो सबसे पहले देखने और सीखने के लिए अगर अभी तक आपने subjectgo चैनल Subscribe नहीं किया है तो वीडियो के नीचे दिए Subscribe बटन पर क्लिक करके subjectgo चैनल Subscribe कर लीजिए और साथ में दिए बेल आइकन को भी दबा दीजिए, जिससे आने वाले नए वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिल पाए और आप देख पाएँ। और देखते रहिए subjectgo और सीखते रहिए। धन्यवाद। Thank you.